बूर्णिंग वेलकम नमस्कार आपका फिर से स्वागत है तक्षी रिलम्स की नई वीडियो में मेरा नाम है पारस और आप मेरे पीछे जो विल्डिंग देख रहे हैं बिसिकली जी प्लस वाइफ की विल्डिंग होने वाली है जिसमें टू एंट्री बीचके के फ्लाइट्स होने वाला है चालेश विट और तीस विट के कॉर्णर पे तो आईए वीडियो के शुरू करते हैं तो लेट्स स्टार्ट इट हां जी तो गेट ही देखोगे का आप तो यह हम 3BHK फ्लाइट की तरफ आप चुके हैं जो कि आपने पार्ट 1 में देखा था वो 2BHK का फ्लाइट ता अब पार्ट 2 में मैं आपको दिखाओंगा 3BHK का फ्लाइट तो पार्ट 2 में आप देख रहे हैं कि यह अपकी पूर केस रहेगा आज अपन 3BHK का फ्लाइट देख रहे हैं जो कि साड़े तेरह सो स्क्वेर फीट का फ्लाइट मिलने वाला है अपन को तो आईए अपन चलते हैं अंदर फ्लाइट की तरफ तो फ्लाइट की पूरी यह एंट्रेंस हो जाएगी जिसमें आप देख सकते हैं कि क किते साइस अच्छे साइस का आपका यहां पर लेविंग प्लस डाइनिंग एरिया आचुका है जहां पर आपका आराम से 7 तू 8 सीटर का सोफा लग सकता है जो कि बहुत ही अच्छा लगे का यहां पर लगने के बाद उसके अलावा वाल पेपर देखेंगे तो किता सिंपल रखके बहुत ही अच्छा लुक दिया है वो बहुत ही शांदार लग रहा है यहां पर साथ ही साथ आप यह देखो के तो पूरा यहां पर आपका टीवी काबिनेट आ चुका है जिसमें आपकी स्टोरेज एरिया नीचे प्लस यहां पर आपका लेडी आजाएगा प और लाइट गुलर का वालपेपर यूस किया हुआ है प्लस साथ ही साथ ऊपर आप वालजली देखेंगे था यह दिए तो फैन्स फॉल जिली और लाइट लगा के उसके बीच में यहां डिवल्पर का टेक्सचर दीआ वा है जो की cell लग रहा हित चुका प्लैट का साइज 3 तेरा सो स्वेर फीट का है, प्राइज जो है 45 लाग रूपे की प्राइज इसकी, आइए इसकी बालकनी की तरफ चलते हैं, तो आपने कभी ऐसी बालकनी देखी ही नहीं होगी मेरे साब से, 45 लाग के फ्लाट में, आइए मैं दिखाता हूँ, तो इत्ती बड़ी 3BHK के फ्लाट में बालकनी आपको मिलने वाली है, जो कि आप देखी कि बहुत ही अच्छा साइज मिलने वाला है, 45 लाग रूपे में, साथ ही साथ आप एक चीज देखोगे कि यहां पर आपका स्टेनलेस टील के साथ यहां पर गलास की रेलिंग लगाई ही है, जो कि बहुत ही अच्छा लूप देते वे आपके बालकनी को एक अच्छा सा लूप दे रही है, इसी के साथ साथ अब अपन आचुके हैं इसके ब पर कम्प्रीट लगाई भी है, जो कि बहुत ही अच्छा लूप दे रही है, फ्लाट्स जो हैं कम्प्लीटली वेंटिलेटेड है, सुबह से लेके शाम तक की इसमें लाइट्स आनी आनी है, क्योंकि आपकी जो बिल्लिंग है वो इस्ट वेस्ट और सौथ तीनो तरफ से ख देख सकते हैं कि again SS की और बात essence की सारी fittings लगने वाली है, जो कि आपकी Asian paints जो की बहुत ही अच्छी और premium quality की sanitary wear और sanitary fittings बनाती है, उसी की आपकी सारी fittings होगी, अब आगे चलते हैं, तो यहां पर आपन ग्रॉइंग रूम में आ जाते हैं, जिसमें आपका यहां पर basin एर मुल्टी वापस यूज की तरह कर सकते हैं, उसके अलावा अब आपन चलेंगे kitchen की तरफ, तो kitchen में आपका completely upper cabinets और lower cabinets बनाए हैं, जो कि आपका modular kitchen भी कहलाता है, यहां पर पूरा kitchen कंप्लीट करके दे रहा है, आपको जो के आप देख सकते हैं, प्लस साथ ही साथ चिमनी के ल kitchen, उसके अलावा अब आपन चलेंगे तो यह आपका bedroom number 3 हो जाएगा, जिसमें आपके पूरी water rolls आजएगी, प्लस wallpaper का आपको यूज किया है, वाल पे उसके अलावा आपके ऊपर fall ceiling में, साथ ही साथ मैं आपको बताऊंगा, जो आपका 3BHK का flat है, तो 3 side open flat है, उसके अलाव अब आप यह आईए, बल्कनी में, आप देख सकते हैं कि यहां से भी आपके पूरा खुला है, जो कि आप देख सकते हैं कि यहां पे किता अची तरीके से पूरी बसावत है, आसपास में, साइज जो मैंने आपको बताया है, साड़े तेरा सु स्क्वेर फीट का आपका 3BH आपका 3-sided open है, स्टार्टिंग में आप वीडियो जाके वापस से देख सकते हैं, तो मैंने आपको ड्रोम शॉट में दिखाया होगा कि कैसे आपकी बिल्डिंग कॉर्णर है, I hope आपको यह वीडियो अच्छी लगी होगी, thank you so much for watching this video, have a good day, bye bye.